हेलो दोस्तो गूड मार्निंग कैसे हैं आप सब मैं आशा करते हूँ कि आप सभी लोग जहां भी हुँगे स्वस्थ हुँगे मस्थ हुँगे और एकदम बढ़िया से हुँगे दोस्तो अभी सुबह के बज रहे हैं साड़े आठ और हम नहाध होकर तयार हो गए हैं खाना भी हमारा बन गया है दोस्तो कि सनी स्कूल चले गए हैं और बाकी लोग अभी बाहर काम कर रहे हैं और अभी मैं अपने बेडरूम की सफाई की की हूँ और चलती हूँ बाहर दोस्तो दिखाती हूँ कि क्या हो रहा है बाहर और उधर हमारा चूल्धा वाला जो फीचर है उसको भी लीपना है जाड़ो लगा के आई हूँ तो भी उसको लीपना है चलूंगी तो और इदर आईयो दिखाते हैं क्या हो रहा है दोस्तो बाहर तो सभी लोग जो है कि अपने अपने कामों में लगे हूँ है और इदर देखिए पापा जी जो है कि खेतों की सिचाई कर रहे हैं और एदर भावी और भ्या और साजन गी हो रहे हैं.. इसमें नई सब्जी लगाएंगे इस समय लेशुन धनिया और प्याज गरह लगेगा इसमें तो इसको गोड़ कर थोड़ा गया था तो अभी जहीं इसकी सिचाई कर रहे हैं पापा और इसमें जाधा पानी नहीं दुबएंगे नहीं तो यहीं कि पकने में टाइम लगेगा तो बस हलका हलका जोएंगी उस तरह से पानी दवार दे रहा है इसके बाद भो देंगे फिर इसमें सब्जी लगाएंगे और इधर भी देखे दोस्तों इधर भी ते तयार है और देखिए चोटी भी उठ गई है हेलो चोटी गुट मॉर्निंग तो देखिए अभी अभी स अभी आदमी को फिलाने आता है अदमी को फिलाने ही को आता है बटोरने नहीं आता है और आए दिखाते हैं दोस्तों अपना चूला जो एक दिन हम डाले हुए थे यह देखिए आधा पड़ा हुआ है आधा भी बच्चा हुआ है तो कल टाइम ने मिल पाया और आज सोच रहे हैं कि इसको कंप्लीट कर दें अब पड़ेगा तो देखिए यहां पर पूरा गेहु साजन फेला दिये हैं और इधर पापा खेतों की सिचाई भी कर चुके हैं अब उधर दुकान की तरफ जो है कि पानी दवारने के लिए पाइप ले गए हैं और मैं चलती हूँ दोस्तों चूला लिपने के लिए तो यहां से थोड़ा पाइब डालते हैं और इसको बढ़िया से घोर कर लिप देते हैं तो हमारे गाव में एकसी तरह से जहां की पाइब होती है कि हम लोग इसी तरह से प्लिए को प्लिपते हैं हम लिए नायर के तयार हो गया है और चल्ला को कि रहे हुआ है और त्यूर्ण को dallaय पցरत रही हैं है प्लुकति दोस्तों देवारा निर्भी कानेवाला है और दीवाली कुछ और दीम कि मिठाइया बनाते हैं तो मैं भी सोच रही हूं कि आज कुछ मेठाई बनाओं तो आप लोग वीडियों पर बने रहे हैं दोस्तों बहुत ही बढ़ियां जो है कि मिठाई बनाओं तो बता देती हैं दोस्तों इस समय डेंगु का प्रकोप बहुत ही जादा चल रहा है हमारे बनारस में तो मैं सोच करें दोस्तों आप इसी मिठाई बनाऊं ताकि डेंगु की डेंगु के जो पेसेंट है उसको खाए और उनका फ्रकोप लेट भी बढ़े निकी प्रकोपीटा के प्रकोपीटा का इम अधाय बनाने वाले हूं दोस्तों चलिए आप ही चलते हैं कि जर्टिंग में और दिख दोस्तों आपको कुछ बाहर का भी नजारा दिखा देते हैं तो देखिए इस समय सवादस बज रहे हैं मौसम तो काफी साफ है धूब किया हुआ है मनिसा जी कहा जा रही है पपीता तोड़ने जारी में आ रहे हैं बस अभी आ रहे हैं दोस्तों एक घंटा हो गया हम लोग को उस्तों करते हुए और चलिया आपको ले चलते हैं देखें हम लोग की बनके दोस्तों तयार हुआ है कि महीं हुआ है तो यह देखिए वनिसा जी लगी हुए है जी जान से पुरा आप लुग को बनाके ठुएने में यह देखिए देखिए दोस्तो यह अभी हमारा पॉत र पतंजली का और यह देखे दोस्तों मारा पतंजली का टीसर हमें दोस्तों तीन-चार चीज आडर करना है पतंजली में यह आपकों दिखाते हैं यह देखे मेरे पास लिस्ट है और इसमें क्या लिखा हुआ है गिलो जूस तीन पीस अस्वगंधा चूड चार पीस सतावर डेंगू निल-चार बतनजली में अच्छी दाभा है दो पीस और पतंजली का बाम बड़ा वला दो पीस और घिलो ए घंवटी दो इतना चीज दोस्तों मुvention आड Daar लगा ना मैंने Psalm किया तो पोन के और उपन रही तर ब्सका बन्सका बन्द है तो इतना चीज दोस्तों फि वापस जा रहा है कल भी आये थे और आज मैंने बोला था कि साम तक आपको मिल जाएगा तो इस प्वाटर कर दोस्तों दो गंटे में माल मेरे दुखान पर आ जाएगा और इधर हम सुटिंग भी कर रहे हैं पापा दुखान में इसमें है दोस्तों आधे घंटे के लिए गए बॉक्तिंग हैं तो हम चलते हैं पटा पूट दुकान में दोस्तों आज के इस ब्लाग में हाई दोस्तों हमारा यह लड़ बनकर तयार हो गया है बहुत ही टेस्टी बनी वहीं है दोस्तों देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है इस पे हम नारियल का कोट किये हुए ह जो कि देखने में एकदम की तरह लग राया है काफी दोस्तों मेहनत करने के बाद, हम बना के तयार कर लिए है और चलिए दोस्तों टेश्ट कर के बताते हैं कि लट्टू कैसा है और कि लट्टूा? आपके मुंद मझाए एक साउते pills इसे कहने लोगराे तेस्ट करिये और बताएं कैसा बना है इसका इसस्वाद तो बहुत जबरजस्ति इसके सामने तो दोस्तो मीठा ही फेला है उचे मीठा दोशे भीधन पसंद देशी चीजी जो बनती है दोस्तो पहुत ही अच्छा लगता है तो दोस्तो इस पपीते का हम कोई भी मतलब वह ज तामिल और वे अगेरा सब जो है कि इस लड़ू में मिला रहे हैं तो कुछ भी इसमें का रहा है तो पानियो नहीं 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 काले हैं तो लड़ू तो हमारा दुस्तो बनके तयार है शुटिंग पी हो गया और हम लोग अप चल लें दोस्तो अपने अपने सौप में फिर आप से बाद में मिलेंगे और आप लोग भी दोस्तो इस तरह से लड़ू बनाईए पपीते का है लड़ू दोस्तो दोस्तो दिवाली मतलब तीन बजने वाले हैं दो बजकर 45 मिनट हो गए हैं और मैं जो है की रेश्पी सूट करके सो गई थी क्योंकि थोड़ा सा मुझे थकान टाइप का लग रहा था और इधर देखिए जो सुबा में हम लोग गया है हां पर शाया गया है तो इसको देखिए भावी अभी गोलिया रही है और इसको हम जो है की जाड़ों से बटोरेंगे जो एक आध्यों भी हम सुटा है इधर गोलिया अकर फिर इसको रखेंगे अंदर फिर इसको जो है कि कल धूप करेगा तो फैलाएंगे और यहां पर देखिए आधा चूला अटका हुआ है तो अभी चूला भी डालना है तो चलिए फटा फट पहले गेहूं गोलिया लेते हैं इसके बाद जो है कि चूला को डालेंगे तो कि आधा तो देखिए यहां पर दौरा में और बाहगुना में जो है कि गेहूं